निमश्कार दोश्तो आज हम 3 जुलाई 2021 के Most Important Current Fair को कवर करेंगे डिस्केशन की PDF आप टेलीग्राम चैल से डालोट कर लिजेगा टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बोक्स में आपको नीचे मिल जाएगा तो चलो आप आज की क्लास स्टार्ट करते हैं लेकिन उससे पहले ये देखे आप इस डिस्केशन में हमने जुन 2021 के Most Important 190 को कवर किया है अगर आपने अभी तो जुन का Current Fair कवर नहीं किया है तो आप इस वीडियो को अच्छे से कवर कर लिजे उसके बाद आपका जुन महिने का एक भी Current Fair नहीं छुटेगा ये जुन 2021 का Important Current Fair है जो वन नाइनर फॉर्मेट में है अब हमारी जनवरी 2021 से लेके जुन 2021 तक के जो हमारी Most Important 700 Current Fair की सिरीज चल रही है इसका Part First, Part Second और Part Third ये तीनो पार्ट ये अपलोड हो गए है और तीनो पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन वोक्स में नीचे मिल जाएगा और जून 2021 की जो वीडियो है इसे आप Part 4 भी कह सकते हैं तो अभी तक इसके Part 4 अपलोड हो गए हैं और इन सभी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन वोक्स में नीचे मिल जाएगा तो चलो अब आज की क्लास स्टार्ट करते हैं पहला कोशन क्या है कैबिनेट ने कार्मिक लोग शिकायत और पैंसिन मंत्राल ले और किस देश के लोग सेवा आयोग के बीच समझोता ग्यापन पर हश्ताक्षर करने को मंजूरी दे दी है देखो यह जो फर्स्ट कोशन है न यह नीचे इंग्लिश में भी लिखा है यहां पर यह देखे आप मिनिस्ट्री ओप पर्शनल पबलिक ग्रिविंसेस और पैंशन तो इसकोशन का सही आंसर है गांबिया अब ही हाली में कैबिनेट ने मिनिस्ट्री ओप पर्शनल पबलिक ग्रिविंसेस और पैंशन यानि कार्मिक लोग सिकायत और पैंशन मंत्रा ले और गांबिया का जो पबलिक सर्विस कमिशन है यानि लोग सिवायोग इन दोने के बीच एक MOU के लिए साइंग करने को मंजूरी दे दी है तो B इसको शंगा सही आंसर है गैंबिया अब इसका उद्देश्य क्या है इसका उद्देश्य है जो personal administration है और governance reform है इनका नभीनी करन करना दूसरा जो governance का system है इसको improve करना और दोने देशों के बीच में जो personal administration है इसको समझना अच्छे तरीके से तो B इसको शंगा सही आंसर है गैंबिया अब इसकी location देखें देखो यह है अफ्रिकन कॉंटिनेंट का map और यहाँ पर यह यहाँ पर है यह गैंबिया वेश्ट अफ्रिका में यह धर जूम करके देखें आप यह वाला जो area है ना सारा यह है गैंबिया का यह इसकी capital है बैंजूल यहाँ पर लिखी भी हुई है बैंजूल इसकी capital है यानि राजधानी है दलासी यह currency है बस आप इसमें इतना याद रखेगा बाकी इसमें जा तो कुछ समझने लाइक है नहीं बढ़ते हैं आगे आगे नवाडी बच्चों को uniform देने वाला पहला राजधा कौन सा बना है simple सा question है तो यह कौन सा राजधा बना है यह बना है गुजरात second question का B answer से यह गुजरात अब गुजरात से आप तीन पॉइंट याद रखेगा कौन कौन से एक तो भारत का जो पहला डाइनसोर पार्क है पहला डाइनसोर पार्क यह कहां पर बना है मतल़ यह कहां पर open हुआ है तो यह हुआ है महाई सागर जिले में महाई सागर जिले में भी एक गाओं है नाम कहा है राइयोली यह आप याद रखेगा कि भारत का जो पहला डाइनसोर पार्क है ये माही सागर जिले के रायोली विलेज में ये बना है दूसरा दुनिया का सबसे बड़ा किर्किट इस्टेडियम ये कहाँ पर बना है ये बना है एहमदाबाद में नाम क्या है नरंदर मोदी किर्किट इस्टेडियम तीसरा point दुनिया का सबसे बड़ा जो largest toy museum है ये toy museum कहां पर बनेगा ये भी गुजरात बनेगा तो ये तीन point आप याद रखेगा गुजरात की location देखें ये रही location ये basic detail है गांधी नगर इसकी capital है एक माई 1960 में इसकी formation हुई थी भारत के total नो राज्यों की सीमा समुद्र के साथ लगती है जिन में से जो सबसे आद बाउंडरी समुद्र के साथ शेयर करता है ये गुजरात करता है इसलिए गुजरात की longest coastline है विज्यरुपानी ये मुख्यमंत्री है आचार देवरत ये राज्यपाल है 33 जिले हैं लोक सबा की 26 सीट, राज्यसबा की 11, विधान सबा की 182 सीटे हैं राजिष्थान, मध्यपर्देश और महाराश्टरा तीन राज्यों के साथ इसकी सीमा लगती है एहमदबाद में इसकी हाई कोट है जहां के मुखे नयादी से विक्रमनाथ गिर नेशन पार्क जिसे लेंड ओफ एश्यटी क्लाइंस भी कहा जाता है क्यों? क्योंकि भारस के अंदर ये जो एश्यटी क्लाइंस हैं ये सिर्फ गुजरात में देखने को मिलेंगे और गुजरात में भी कहाँ पर इसी गिर नेशन पार्क में इसलिए इसे Land of Asiatic Lines कहा जाता है जो माही रिवर के किनारे पे है यह चार उड़ेम आप याद रखेगा इंपोटेंट है उपर के दो ड़ेम सरदार सर्वर ड़ेम और कमलेश्व ड़ेम यह दोन ड़ेम गुजरात मेश्टित है किस राज्चे ने सोल्ट कारेकर्म सुरू किया है सबसे पहले तो आप यह जान लिजिए यह जो सोल्ट है सोल्ट का पूरा नाम क्या है यह जो सोल्ट कारेकर्म है देखो इसका पूरा नाम है S से आता है supporting यह से आता है आंदर यानि आंदर पद्दिश आप कह सकते हैं L से आता है learning और T से आता है transformation सपोर्टिंग आंदर लर्निंग ट्रांस्फरोमेशन और समझते हैं बेसिक एजुकिशन में जो स्कूल मेनेजमेंट और टीचिंग की क्वालिटी है इसको इंपूरूव करना यानि यह कह सकते हैं learning outcomes को बहतर बनाना उनको इंपूरूव करना इस कारे करम को भी आंदर प्रदेश की सरकार ने लौच किया है तो यह इस कोंशन का सही answer है और इसमें वर्ड बैंक भी 200 मिरियन डोलर की साहिता प्रधान करेगा आंदर प्रदेश सरकार को तो यह इस कोंशन का सही answer है यह रही आंदर प्रदेश की location ये बेसिक डिटेल हैं, हैतरबाद इसकी कैपेटल हैं, एक रॉमबर 1956 में फॉर्मेशन होई थी, ये मुख्यमंत्री हैं, विशो भूशन हरी जंदन, ये राजयपाल हैं, तेहरा जिले हैं, लोग सभा की 25 सीट, राजय सभा की 11, विधान सभा की 175, विधान परिशत की 58 सीटे हैं, ओडिसा, छत्यजगर, तेलंगाना, करनाटका और तमिलाडू, पांच राजयों के साथ सीमा लगती हैं, अमरवती में इसकी हाई कोट हैं, अमरवती जो देश की 25 वी हाई कोट हैं, यहां के मुख्यने आदिश हैं, अरुप कुमार गोस्वामी, लेक की बात करें, आजेशा, दिवस कम मना जाता हैं, बताईए, तो यह जो नेशनल डोक्टर्स डेव हैं, यह हर साल, एक जुलाई को मना जाता है, अब पूछ़ जाए कि एक जुलाई को ही को मना जाता हैं, क्यो को जो पश्चिव मंगाल के दूसरे मुख्य मंतरी हैं, नाम क्या है इंका, दॉक्टर बीसी रोय। इनका पूरा नाम क्या है। बिधान चंद्र रोय। इनकी बर्थ एनिवर्सरी और डेथ एनिवर्सरी। ये एक दिन मनाई जाती हैं एक जुलाई को। ये महां डॉक्टर थें। ग्रेट फिजिशन थें। इसलिए एक जुलाई को नेशनल डॉक्ट ये मनाई जाता है। और इसे कबसे बनाना स्टार्ट हुआ है। तो ये उनिश सो कबसे एक क्यानवे से बनाना स्टार्ट हुआ है। ये जो डॉक्टर बीसी रोय हैं इनको 1961 में भारत रतन भी मिल चुका है। ये फैक्ट भी आप याद रखेगा। अच्छा ये बताईए कि International Nurse Day ये कम मना जाता है। ये आप बताईएगा कमेंड बोक्स में कि International Nurse Day ये कम मना जाता है। इसका आंसर आपको बताना है कमेंड बोक्स में खुच से। 14 जून को World Blood Donor Day ये मना जाता है। 15 जून को World Wind Day ये मना जाता है। और 23 जून को United Nations का Public Service Day ये मना जाता है। ये सभी आप याद रखेगा, important है किसने All India Radio के महानी देश्यों के रूप में कारेभार समाला है ये इस question में पूछा गया है तो इस question का सही answer क्या होगा इस question का सही answer है एन वेनुधर रेडी ये हैं कौन? ये 1988 वैच के Indian Information Service Officer है इन्होंने भी हाली में All India Radio का जो Director General Post है उसके लिए चार समाला है बात करें दूसरे option की जैसे VR चोधरी VR चोधरी, Vivek Ram चोधरी ये वायूशनय के उप प्रमुक बने हैं नुकलूफोम, नुकलूफोम को Whitley Award 2021 से सम्मानित किया गया था आरके सबरवाल, इनको Mongolia का Highest Award The Order of Polar Star The Order of Polar Star से सम्मानित किया गया है तो 5th question का B, Answer सही है And when other ready क्रशी और किसान का लैन मंत्राले ने किस सहर में राष्टे, भागवानी बोर्ड, NHB केंदर सुरू किया है तो आंसर क्या होगा Gualier 6th question का C, Answer सही है ये मंत्राले किसके पास है नरंदर सिंग्तोमर इनके पास है ये मंत्राले ये आप याद रखेगा Gualier मद्धे परदेश में है तो ये रहा मद्धे परदेश का important current affair मद्धे परदेश सरकार ने अंकूर योजना सुरू करने की घोशना की है रानी पध्वावती इनका जो memorial है ये भोपाल में बनेगा मद्धे परदेश सरकार ने संकल्प अभियान सुरू किया युनेसको का जो man and biosphere program है इसमें पन्ना टाइगर इसरब को शामिल किया गया है मद्धे परदेश सरकार ने सुरू किया योग से निरोग कारेकरम ये सबी facts याद रखेगा ये मद्धे परदेश की location है ये इसकी basic detail है भोपाल में इसकी capital है एक नॉम्बर 1956 में formation हुई थी सिवराज सिंग चोहान मुख्यमंत्री है आनंदी बेन पटेट राज्यपाल है 52 जिले हैं लोग सभा के 29 सीट राज्यसभा के 11 विधान सभा के 230 सीटे हैं नैशल पार्क की बात करें बंदवगड नैशल पार्क काना नैशल पार्क माधव नैशल पार्क पन्ना नैशल पार्क पैंच या फिर प्रियादर्शने नैशल पार्क संजे नैशल पार्क सत्थपुरा नैशर पार्क, फोशन नैशर पार्क, ये सबी मध्य परदेश में हैं, गुजरात, राजिश्थान, उत्तर परदेश, छत्यकड, महराश्टा, पाँच राज्जों के साथ, सीमा लगती है, जबल पुर में इसकी हाई कोट है, जहां के मुखे नयादिश है, मु प्रिदेश मंत्राले, यानि Ministry of External Affairs में सचीव, यानि West के रूप में पदभार गिरहन किया है, ये पश्चीमी साइट से है, तो आंसर क्या होगा, रीनत संधू, ये इंका सही आंसर है, बात करें दूसर ओप्शन की, मतले ही जो हर ओप्शन है ये इंपोटेंट है, एल इंवेटर अवोर्ड 2021 से सम्मानित किया गया है, तो सेवन्त कोशन का भी आंसर सही है, रीनत संधू, वैश्युक साइबर सुरकसा सूचकांग 2020 में भारत किस इस्थान पे रहा है, तो अभी हाली में इंडिया ने 37 रेंग का, मतलब 37 इस्थान का इंप्रूव किया है, तो इसमें रहिए 10 रेंग, लाश्ट यर भारत को इसमें 47 रेंग हासिल हुई थी, अब कोशन उड़ता है कि ये इंडेक्स जारी किसकी द्वारा किया जाता है, तो ITU, ITU है क्या ये, ये International Telecommunication Union है, इसकी द्वारा इस इंडेक्स को जारी किया जाता है, इस बार इसका ये 4 एड रहें, तीसरे स्थान पे, इस्टोनिया, और अपना देश भारत रहे, कौन से स्थान पे, ये रहे, दस स्थान पे, यह आप याद रखेगा, क्रेटेरिय क्या होता है, मतलब किंकिन आधार पे इसमें रैंकिंग दी जाती है, जैसे लीगल मीजर्स, टेकनिकल मीजर्स, और से समदित, ये साइबर सिकर्टी होती है, जिसका किसी प्रकार से मिस्यूज ना हो सके, तो एट्थ कोशन का, ए आंसर सही है, कहां के दूपो में 150 वर्स पहले विर्प्त हो चुके चुए, ये प्रजाती है, चुए की, स्यूडो मिस गॉल्डी चुए की प्रजाती फिर से म मिली है, तो नैंत कोशन का, ये सही आंसर क्या होगा, ओस्टेलिया, वेस्टन ओस्टेलिया के जो आइलेंड है, वहां पर ये मिली है, बस आप इतना याद रखेगा, और इसकी ये जिस पिसेज है, नाम क्या है, सुडो मिस यहां पे हिंदी में देखिए, सुडो मिस गोल् सुलाई को मना जाता है, टैंत कोशन का, ये आंसर सही है, इसे फर्स्ट टाइम 1997 में मनाया गया था, ये फैक्ट भी आप याद रखेगा, ठीक है, ये तो थी हमारी करेंट फिर की क्लास, अब ये हमारी कल के कोशन जो आप से पूछे गए थी, जमूर कश्मीर के उपराज जपाल ने होसला कारेकरम सुरू किया, होसला पहल मतलब, जमूर कश्मीर के उपराज जपाल को हना है, प्रिजेंट टाइम में, तो मनो सीन सही आंसर है, किस राज्चे ने सरकारी नोकरियों में सभी भरतियों के लिए शाक्षातकार यानि इंटर्व्यू रत कर दिया है, तो आंदर प्रदेश सही आंसर है, किसको सही उक्तराष्ट है, संभू के भारतिय संग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है, तो संभू नात स्रिवाश्तव, ये सही आंसर है, कौन टोक्यो ओलम्पिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतिय महिला गोलफर बन ग तो महाराष्ट्रा इस पोशंगा सही आंसर है, ये हमारे आज के कोशन है, जिनका आंसर आपको बताना है कमेंट बोक्स में खुस से, हाली में युक्रेन ने किस देश के साथ काला सागर में संयुक्त नोसयनिक अभ्यास सी ब्रीच 2021 की शुरुवात की, किस बैंक ने 1 जुल फ्लालीस इन लो एंड जश्टिस पुश्ट तक किस ने लिखी है, किस देश ने बहतें जल विद्यूत बांध का संचालन सुरू कर दिया है, तो इन 6 कोशनों का आंसर आपको कमेंट बोक्स में खुद से बताना है, तो फ्लालीस डिसकुशन को हम यहीं पर रोकते हैं, थै थैंक्यू